Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो क्लास एलेवेंथ सीबीएसई बैच की क्लासेस यहाँ पे चल रही हैं। चैप्टर चल रहा है मोशन एंड अलाइन। बच्चों प्रैक्टिस चल रही है और कल हमने क्वेश्चन नंबर 15 इसके पहले जो कि पेज नंबर 71 चल रहा है वहाँ तक कर लिया था। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16 हमारे सामने है, करेंगे आगे क्वेश्चन। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 16, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। Figure 3.224 shows the XT plot of a particle in one dimension motion. Different equal, the three different equal interval of time are shown, है ना, in which interval the average speed is greatest and in which the least. Give the sign of the average velocity for each interval. ठीक है, तो आपको बताना है कि किस इंटरवल में एवरेज स्पीड सबसे ज़्यादा होगी और किस इंटरवल में एवरेज स्पीड सबसे कम होगी। ठीक है ना। <clears throat> चलिए तो देखिए ये तीन इंटरवल आपके सामने, इंटरवल वन, इंटरवल टू और इंटरवल थ्री दिए हुए हैं और आपको बताना है कि एवरेज वेलोसिटी का साइन भी बताना है। Average velocity equal to change in displacement upon change in time.
Yes sir.
Okay, और एवरेज स्पीड क्या होता है, देखिए दो चीज़ें बतानी है आपको। एवरेज स्पीड किसमें ज़्यादा होगी, एवरेज स्पीड भी बतानी है और साथ ही साथ एवरेज वेलोसिटी भी बतानी है। क्लियर है?
Yes sir.
देखिए बच्चों यहाँ पे आपका जो ऊपर जो ग्राफ है नंबर वन में, इसमें डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे पॉजिटिव है और यहाँ पे भी डिस्प्लेसमेंट ऊपर पॉजिटिव है।
Yes sir, positive.
यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट है दोनों डिस्प्लेसमेंट निगेटिव है।
Yes
अब आपको बताना है कि किसमें एवरेज स्पीड सबसे ज़्यादा होगी और एवरेज वेलोसिटी, एवरेज स्पीड सबसे ज़्यादा किसमें होगी, सबसे कम किसमें होगी। तो इस ग्राफ को माइन्यूटली वॉच करो। यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट बदल रहा है, देखो यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट चेंज इन डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है, देखो यहाँ से लेके थोड़ा सा इतना। इस वाले में डिस्प्लेसमेंट नियरली इक्वल ही है, ना के बराबर है। और यहाँ पर देखिए एक बड़ा डिस्प्लेसमेंट चेंज हो रहा है क्योंकि यहाँ से देखो ग्राफ नीचे आ रहा है। ये देखो थोड़ा सा, थोड़ा सा है ना, ज़्यादा देखना पड़ेगा अच्छे से, ये हाल हो रहे हैं। अब इतना देखने के बाद आपको बताना है कि एवरेज स्पीड किसकी ज़्यादा है किसकी कम है। तो देखते हैं चलिए सोल्यूशन। इंटरवल थ्री जो आएगी उसकी एवरेज स्पीड सबसे ज़्यादा आएगी क्योंकि टोटल डिस्टेंस यहाँ पर सबसे ज़्यादा काउंट हो रही है। आप ग्राफ को देखो, सबसे ज़्यादा डिस्प्लेसमेंट कह लो या डिस्टेंस कह लो, सबसे ज़्यादा डिस्टेंस यहाँ पे काउंट होगी। देख लो आप, चेंज जो हो रहा है ना, ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक आ रही है, बाकी में नहीं आ रही है।
yes sir.
तो एवरेज स्पीड जो सबसे ज़्यादा बनेगी वो किसकी बनेगी, इंटरवल थ्री की। और सबसे कम किसकी बनेगी, टू की, क्योंकि तो टू में देखो बिल्कुल ना के बराबर डिस्प्लेसमेंट मतलब डिस्टेंस जो हुई है कवर हुई है वो ना के बराबर चेंज हुई है। यस और नो, है ना।
Yes sir. अच्छा सर, मतलब मेनली यहाँ से पता करेंगे ना?
हाँ, ग्राफ के लेवल से ना भाई, आपको एक्स का लेवल देखो यहाँ पे बिल्कुल फिक्स मिल रहा है, देखो चेंज ही नहीं हुआ है, देखो एकदम से बराबर है ना, है ना।
यस और सर यहाँ पे उठा और यहाँ पे नीचे जा रहा।
हाँ, तो ये थोड़ा सा गैप मिल गया आपको यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे आपका डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल हुआ है, तो डिस्प्लेसमेंट है मतलब ज़्यादा डिस्प्लेसमेंट मतलब स्पीड ज़्यादा, और डिस्प्लेसमेंट कम मतलब स्पीड कम, है ना।
Yes sir. कम।
तो चलिए सबसे कम स्पीड किसमें मिलेगी आपकी?
टू में।
टू में मिलेगी, और सबसे ग्रेटेस्ट किसमें मिलेगी? थ्री में। बस पहली बात हो गई। अब <coughs> अब बात करते हैं कि दूसरा का, in which interval the average speed greatest and lowest हो गया। Give the sign of the average velocity for each interval. भाई एवरेज वेलोसिटी का आपको साइन बताना है, तो भाई पहले में और दूसरे में पॉजिटिव आएगा और तीसरे में क्या आएगा? निगेटिव आएगा। तो positive in interval one and two and negative in interval three. क्यों आएगा? क्योंकि जो एवरेज वेलोसिटी होती है V average, this is equal to net displacement upon time. Okay, net displacement upon कितना बेटा?
Time.
टाइम। तो यहाँ पर देखिए डिस्प्लेसमेंट इसका पॉजिटिव है, यहाँ का डिस्प्लेसमेंट भी पॉजिटिव है, और यहाँ का डिस्प्लेसमेंट निगेटिव आएगा।
Yes sir. Positive. Negative.
यहाँ का डिस्प्लेसमेंट क्या आएगा?
Negative.
निगेटिव आएगा, क्योंकि टोटल निगेटिव में ट्रेवल हो रहा है तो डिस्प्लेसमेंट भी निगेटिव ही बनेगा।
Yes sir.
ओके, तो आंसर यहाँ पे हो गया, ये हो गया निगेटिव। तो बस यही आंसर था हमारा, ठीक है ना।
Yes sir.
यस, क्लियर हो गया। ये इसका रेजोल्यूशन दिया गया है तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं, हमने पढ़ा दिया आपको। चलिए एक बार पढ़ लेते हैं। The average velocity of the particle shown X T graph is obtained by the slope of the graph in the particular interval of time. It is clear from the graph that the slope is maximum and minimum, minimum at the interval 1 and 3, uh, in 3 and 2 respectively. कह रहा है कि स्लोप मैक्सिमम होगा। भाई हम स्लोप पर नहीं गए हैं, हमने चेंज, हाँ हमने चेंज इन डिस्प्लेसमेंट निकाल लिया, टाइम तो फिक्स है, तो change in displacement upon time का फं-, फंडा अपन ने लगा दिया। स्लोप से कुछ ज़्यादा अपन कोई वो नहीं है, फ़ायदा नहीं है, है ना। हमने change in displacement upon time लगा दी। चलिए खैर आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट ये क्वेश्चन है अगला। <clears throat> लो भाई साहब अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। A boy is standing stationary lift open from above. एक बंदा है, ये एक लिफ्ट है, ये मैंने बच्चों लिफ्ट बना ली है। एक बंदा है, a boy is standing on a stationary lift, ये स्टेशनरी लिफ्ट के ऊपर बच्चा खड़ा हुआ है,
Sir stationary मतलब?
रुकी हुई, स्टेशनरी मतलब रुकी हुई lift.
Yes.
Open from above, throws a ball upward maximum initial speed he can. और ये जो है बच्चों यहाँ से ये मैक्सिमम इनिशियल स्पीड से बॉल को फेंकता है, ठीक है, फेंक दिया।
Yes sir.
<coughs> Speed he can equal to 49 metre per second दे रखा भाई साहब, कितनी स्पीड है? 49 मीटर पर।
Second.
How much time does the ball take to return his hands. ओहो भाई पढ़ा रखा है मैंने, टोटल टाइम जाना और वापस आना पढ़ाया था, T equal to two U by G, T equal to two U by G.
On. Yes. G.
How much time does the ball take to return his hand if lift, if the lift start moving up with a uniform speed of 5 metre per second. अगर लिफ्ट जो है पाँच मीटर पर सेकेंड की स्पीड से स्टार्ट कर देती है। And the boy again throws the ball up with the maximum speed he can. How long does the ball take to return his hand? अगर ये लिफ्ट चलना शुरू हो जाए और अब ये बच्चा यदि बॉल फेंकता है तो बॉल को उस समय में आने में कितना टाइम लगेगा? तो मतलब दो केसेस हैं यहाँ पे इस क्वेश्चन के, एक जब लिफ्ट नहीं चल रही है और दूसरा जब लिफ्ट चल रही है।
चल
तो भैया देखिए ये पहली केस है, 49 मीटर पर सेकेंड है, एक्सेलेरेशन आपका कितना एक्ट करेगा, minus nine point eight metre per second square, बिल्कुल सही है।
minus
केस फर्स्ट है अपने पास में, केस फर्स्ट है अपने पास में when the lift was stationary, when the lift was stationary, और ये बॉल को फेंकता है, और ये बॉल को फेंकता है, तो डायरेक्टली फॉर्मूला मैंने बताया था T equal to two U by G, T equal to two U by G बताया था ना।
फेंकता है। G. Yes sir.
तो आप T equal to two, U की वैल्यू कितनी दी है भाई साहब ऊपर देखा 49 है ना, तो 49 अपॉन जी 9.8, 9.8 होती है ना, 9.8 का डेसिमल तोड़ दो ऊपर हो गया यस जीरो, और 49 से दो बार हो गया कितना अंठानवे, और दो से दो कैंसिल हो गया तो मतलब आ गया 1 है ना, 1 और 0 कितना हो गया, सॉरी कुछ गड़बड़ कर दी मैंने, T equal to two U by G, कुछ गड़बड़ कर दी है मैंने, T equals to two time U by G, U आपके पास कितना दिया है forty Four, four point nine तो नहीं दिया, 49 ही है, forty nine, forty nine metre per second, और ये कितना है 9.8, सो ये 98 मल्टीप्लाई बाई 10 हो गया।
Forty nine. Eight. Yes sir. Yes sir. अंठानवे। Yes forty nine.
बोलिए ठीक है, अब ठीक है ना, हाँ चलिए ये देखिए उनचास बार कैंसिल हो गया, और उनचास से उनचास से उनचास एक बार कैंसिल, तो t is equal to हो गया 10 सेकेंड।
Yes sir. Yes उनचास से उनचास कैंसिल। टेन।
कितना हो गया 10 सेकेंड, मतलब 5 सेकेंड जाना और 5 सेकेंड आना।
दस सेकंड। आना।
तो देखिए ये जाने का टाइम जो है 5 सेकेंड 5 सेकेंड आ गया, तो टोटल कितना लगा 10 सेकेंड, कितना लगा 10 second.
दस second.
Clear, Okay yes.
Yes sir.
अब कह रहा है कि सेकेंड केस कह रहा है कि बताइए अगर जो है लिफ्ट को <coughs> लिफ्ट को
पाँच मीटर पर सेकंड की यूनिफॉर्म वेलोसिटी से चल।
अगर लिफ्ट को 5 मीटर पर सेकेंड की यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर दिया जाए तो अगर लिफ्ट को 5 मीटर पर सेकेंड की यूनिफॉर्म वेलोसिटी से अगर मूव करने दिया जाए, देखिए the lift was moving up with a uniform velocity of 5 metre per second, in each case relative velocity of the ball with respect to the boy remains the same.
Yes
क्यों भाई साहब, देखिए बहुत अच्छी कंसेप्ट है यहाँ पे। अगर आप लिफ्ट को 5 मीटर पर सेकेंड से मूव करा रहे हैं तो जो इंसान इसके अंदर बैठा है उसकी खुद की स्पीड में कितने का चेंज आ गया, पहले रेस्ट पे था, अब इसकी स्पीड कितनी हो गई 5 मीटर पर second.
यस सर। पाँच metre per second.
बोलिए ऐसा नो।
Yes sir.
और ये जो बॉल थी, बॉल में भी जो स्पीड थी जितने से उसने फेंकी थी, कितने से फेंकी थी उसने 45 metre पर सेकेंड से।
Forty nine metre per second.
बोलो ऐसा नो।
Forty nine sir.
49 मीटर पर सेकेंड।
Yes sir.
Clear है ना?
Yes sir.
तो अगर पाँच में इसमें ये पाँच में ऐड हो चुका तो इसमें भी कितना ऐड हो चुका होगा?
पाँच fifty four.
पाँच ऐड हो चुका। Clear है?
Yes sir.
अब क्योंकि इसमें भी पाँच ऐड हो गया और इसमें भी पाँच ऐड हो गया तो दोनों का हिसाब बराबर हो गया, क्योंकि जो इसके साथ हुआ इसके साथ हुआ।
Yes yes sir. Yes yes.
yes और नो? तो गेंद जो पहले जितने टाइम में वापस आ रही थी अभी भी उतने टाइम में ही वापस आएगी।
आएगी।
क्लियर हो गया?
Yes sir.
गेंद अभी भी उतने टाइम में। तो लिखा है the lift was moving up with a uniform velocity 5 metre per second.
Second.
In this case relative velocity of the ball with respect to the boy remain same. मतलब अभी भी जो रिलेटिव वेलोसिटी है वो सेम रहेगी। क्या रहेगी?
Same.
Same रहेगी। कैसे सेम रहेगी? ये बंदा कितने में है? पाँच में है। और ये बॉल कितने में है? उनचास प्लस पाँच चौवन।
Yes sir.
तो जो रिलेटिव वेलोसिटी निकालेंगे, relative relative velocity is equals to velocity of ball minus velocity of boy. बोलो हाँ।
Yes sir.
तो वेलोसिटी ऑफ बॉल कितनी है? 54 और वेलोसिटी ऑफ बॉय कितनी है?
Five forty nine.
5। तो आंसर कितना हुआ? 49। मतलब कि इस बंदे के रिस्पेक्ट में बॉल अभी भी कितने से जा रही है?
Forty nine.
49 से। और पहले भी कितने से जा रही थी? 49 से जा रही थी।
Yes sir.
पहले जब रुका हुआ था तभी कितने जा रही थी?
Forty nine.
49 से, है ना। तो भाई साहब इसलिए अभी भी रिटर्न आने का टाइम कितना होगा? 10 Second ही होगा, क्योंकि जो हुआ वो दोनों के साथ हुआ है, इंसान के साथ भी हुआ है, इसके साथ भी हुआ है।
Ten second.
क्लियर हो गया? तो ये बहुत अच्छा केस है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे कि जो वेलोसिटी होगी दोनों के लिए यहाँ पे सेम होगी।
Yes
डन।
yes sir.
चलिए चलिए भाई देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए, a jet airplane travelling at a speed of 500 kilometre per hour. एक जेट एयरप्लेन है वो 500 kilometre per hour eject eject its product combustion at a speed of 1500 kilometre per hour. लो भाई साहब, तो मतलब दो चीजें दी गई हैं। नंबर वन है जेट की स्पीड आपको दी गई, जेट एयरप्लेन की स्पीड कितनी है? 500 किलोमीटर पर आवर, ठीक है,
Yes sir.
Clear.
Yes
और जो स्मोक निकाल रहा है वो उसकी स्पीड कितनी दी है? 1500 kilometre per hour, clear, 1500 kilometre per hour.
hour. Yes
आपको बताना है what is the speed of the latter with respect to observer in the ground. मतलब भैया जो स्मोक छोड़ रहा है लेटर यानी बाद वाले की, लेटर यानी बाद वाला, With observer on the ground, जो ऑब्जर्वर है ग्राउंड पे उसके रिस्पेक्ट में स्पीड क्या होगी, जो ये स्मोक छोड़ रहा है उसकी स्पीड क्या होगी, ठीक ना।
yes sir. Yes
smoke की स्पीड क्या होगी आपको ये बताना है। देखो सर समझो इसको भाई, ये जेट एयरप्लेन की स्पीड है, we jet airplane की स्पीड
yes yes
500 kilometre per hour, और ये स्मोक की स्पीड है माइनस फिफ्टीन हंड्रेड। देखो बेटा ये जेट है, जेट आगे बढ़ रहा है, बोलो हाँ, और ये पीछे इसका स्मोक जा रहा है,
yes sir.
पीछे क्या जा रहा है इसका?
स्मोक।
स्मोक। तो ये जो स्मोक की स्पीड है इसलिए इसको हम ले लेंगे, क्योंकि जेट आगे बढ़ रहा है तो जेट आगे की स्पीड कितनी है? 500, और पीछे जा रहा है स्मोक तो स्मोक की स्पीड कितनी ले लेंगे?
पाँच। माइनस फिफ्टीन।
माइनस पंद्रह सौ। क्लियर हो गया? हाँ। अब हमें निकालना है कि स्मोक की स्पीड ग्राउंड में जो बंदा खड़ा हुआ है उसके लिए क्या होगी। स्मोक की स्पीड ग्राउंड में जो बंदा खड़ा हुआ है उसके लिए क्या होगी, जो बंदा ग्राउंड में खड़ा हुआ है उसके लिए क्या होगी, है ना।
क्या? Yes sir.
<coughs> तो हम ऐसे समझो, V smoke, V smoke with respect to ground, velocity of smoke with respect to ground. Ground में जो बंदा खड़ा हुआ है आपको बताना है कि उसकी स्पीड क्या होगी। इसको समझने के लिए आप ऐसे समझो कि ये जो आपको स्मोक दिखाई दे रहा है माइनस पंद्रह सौ, ये माइनस पंद्रह सौ स्मोक धुएँ की स्पीड ये किसके रिस्पेक्ट में है? ये जेट के रिस्पेक्ट में है। समझ में आया?
Yes
मतलब ये जो velocity of smoke with respect to jet, velocity of smoke with respect to jet है कि नहीं है?
jet. Yes sir.
Velocity of smoke with respect to jet मैंने क्या बताया था? V A B equal to V A minus V B, V smoke minus V jet,
Yes sir.
पक्का?
Yes sir.
तो अब इस velocity of smoke with respect to jet कितना है? माइनस पंद्रह सौ। स्मोक की वेलोसिटी पता नहीं है, स्मोक की वेलोसिटी पता नहीं है, मतलब ये एक्चुअल वेलोसिटी नहीं है, ये माइनस पंद्रह सौ जो है, जो धुएँ इसको दिख रही है, जेट चलाने वाले को दिख रही है, ये माइनस पंद्रह सौ जेट के लिए है।
नहीं है। Yes sir.
समझ गए?
Yes sir.
हाँ, हमको निकालनी है एक्चुअल स्मोक किस रेट से निकल रहा है, तो V smoke minus V jet, jet की स्पीड कितनी है भाई साहब? 500। कितनी है?
पाँच सौ।
500। तो इसको इधर ले जाइए तो माइनस पंद्रह सौ और प्लस का 500 हो जाएगा कि नहीं होगा?
Yes sir.
माइनस का 1500 और प्लस का 500 equal to V smoke.
Minus one thousand.
Clear? Answer आ गया माइनस वन थाउजेंड। कितना हो जाएगा?
Minus one.
माइनस वन थाउजेंड। मतलब जो धुआँ है एक्चुअली वो पीछे निकलेगा minus one thousand, one thousand kilometre पीछे, मतलब बैकवर्ड के लिए माइनस साइन लग गया है, One thousand kilometre per hour के रेट से निकलेगा।
Yes sir.
समझ में आ गया?
Yes sir. Yes sir.
कोई दिक्कत बच्चों?
No sir.
तो ये हो गया डन, कंप्लीट। अच्छा क्वेश्चन, क्या ये, ये जो लगाता हूँ ये होता है कंप्लीटेड का साइन।
Sir ये किस चीज़ का साइन है ये वाला? हाँ।
वन मतलब कंप्लीटेड, जब कोई भी चीज़ आप पढ़ते हो ना तो इसको लगा लो, मतलब ये कंप्लीट कर लिया, ठीक है।
Yes sir. Yes sir.
<coughs> चलिए गाइस देखिए अगला क्वेश्चन एनसीईआरटी का बहुत तगड़ा क्वेश्चन है। Two trains A and B are length 400 metre are moving on a two parallel track with a uniform speed 72 kilometre per hour the same direction. लियो भाई साहब, ये मान लो दो ट्रैक हैं, एक ट्रैक ये है और एक ट्रैक ये है, ठीक है ना। इस पे एक ट्रेन ये दौड़ रही है और एक ट्रेन ये दौड़ रही है। बोलो जी, Two train A and B, two train A and B of length 400 metre, दोनों की लेंथ कितनी है?
Yes sir.
400 मीटर। दोनों की लेंथ 400 मीटर है ट्रेन की और ये दोनों दौड़ रही हैं with a uniform speed 72 kilometre per hour. मतलब बेटा इसकी भी स्पीड कितनी है? 72 के एम पी एच, बोलो हाँ।
Yes sir.
और इसकी भी स्पीड है भाई साहब 72 किलोमीटर पर आवर। अच्छी बात है। In the same direction with A ahead of B, A जो है बी के आगे है, मतलब ये जो ट्रेन है ए वाली ट्रेन, ये क्या है? बी के आगे है, ठीक है ना।
आगे। Yes sir.
पैरेलल ट्रैक है, एक ट्रैक नहीं है, सिंपल है, ये ट्रैक इधर है, ये ट्रैक इधर है, बट ए बी के आगे है।
Yes. Yes sir.
The driver of B decide to overtake train A, इसने डिसाइड किया कि मैं इस ट्रेन को पीछे कर दूँगा
Yes sir.
और एक्सेलरेट कर देता अपनी ट्रेन को 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। कितने से?
1 metre per second.
1 metre पर सेकंड स्क्वायर से इसने एक्सेलरेट कर दिया, मतलब हर सेकंड में इसकी वेलोसिटी 1 मीटर पर सेकंड से बढ़ जाएगी।
Yes sir. Yes sir.
1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर मतलब हर सेकंड में इसकी वेलोसिटी 1 मीटर पर सेकंड बढ़ जाएगी। तो इसने अपना पैडल दबा दिया, 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से इसने एक्सेलरेट कर दिया, acceleration equal to 1 metre per second square. After 50 second the guard of 50 second के बाद the guard of B just brushes past the driver of A, मतलब बी का जो गार्ड है, बी का जो गार्ड है, ठीक है ना, after 50 second the guard of B, B train का गार्ड, मतलब ये लास्ट वाला डिब्बा, लास्ट वाला डिब्बा, ये निकलते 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 इसको कहता है, ये आगे वाले कहता है हाय, मतलब ये जो गार्ड ट्रेन है इतनी आगे निकल के यहाँ पर आ गई, निकल के आ गई यहाँ चलते चलते, और यहाँ जो लास्ट का जो गार्ड बैठा हुआ था इसको ये पास करता है, देखो brushes past the driver of A.
Guard. डिब्बा। Yes sir. Yes sir. A.
What was the original distance between them, बताइए इनके बीच की ओरिजिनल डिस्टेंस क्या रही होगी। मतलब शुरुआत में इनके बीच की जो डिस्टेंस है आपको ये निकालनी है। ये लो, क्लियर हुआ भाई?
Yes sir.
बहुत तगड़ा क्वेश्चन है, जेई लेवल का क्वेश्चन है, आइए इसको करते हैं। कह रहा कि बताइए शुरुआत में इनकी डिस्टेंस क्या रही होगी।
चलिए करते हैं। तो सबसे पहले ट्रेन ए की बात कर लो। इनिशियल वेलोसिटी कितनी है? 72 किलोमीटर पर आवर। बोलो हाँ, 72 kilometre Per hour.
Yes sir. Per hour.
इसको मैंने, मैंने मीटर पर सेकेंड बदल दिया, this equal to 20 metre per second. Okay, Time कितना लगा है भैया?
Yes sir.
50 सेकेंड। कितना लगा है टाइम?
Fifty second.
मतलब ट्रेन को ओवरटेक करने में, ट्रेन को, ट्रेन ए को, कौन सी ट्रेन को?
ए को।
ट्रेन ए को ओवरटेक करने में कितना समय लगा है?
Fifty second.
ठीक। अब ट्रेन ए जो है, <clears throat> ट्रेन ए को ओवरटेक करने में 50 सेकेंड लगा है। किसको लगा है 50 सेकेंड? ट्रेन बी को, बी को लगा है।
Train B को।
अब ट्रेन ए तो अपना बढ़िया बिंदास चल रही है इन यूनिफॉर्म वेलोसिटी से, 20 metre पर सेकेंड से, मतलब उसका एक्सेलेरेशन कितना है?
Yes sir.
जीरो। कितना एक्सेलेरेशन?
Zero.
Zero. अब 50 सेकेंड में इस ट्रेन ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, पहले तो वो निकालो।
Yes sir.
भैया 50 सेकेंड में तुमने भले मुझे ओवरटेक किया है, मगर 50 सेकेंड में जो ट्रेन चल रही थी ए, ये जो चल रही थी ए, धड़ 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 धड़, हाँ या ना, ये कुछ दूरी तो ट्रेवल करेगी कि नहीं ट्रेवल करेगी?
Yes sir.
तो 50 सेकेंड में कितनी दूरी ट्रेवल कर ली वो हमने निकाल लिया। S equal to U T plus half A T square से 1000 मीटर। बोलो जी हाँ या ना, 1000 Metre.
हाँ। Metre.
Clear?
Yes sir.
तो ट्रेन ए 50 सेकंड में चली गई कितनी? 1000 मीटर। अब ट्रेन बी का निकालो। ट्रेन बी का एक्सेलेरेशन है 1 metre per second square. Train B ने चला कितना? 2250 मीटर। कितना चल गया?
बाईस सौ पचास।
2250 by using the formula U T plus half A T square. बस इसमें एक्सेलेरेशन लग गया है, है ना?
Yes sir.
पिछले वाले में एक्सेलेरेशन जीरो था, मगर इस वाले में एक्सेलेरेशन है 2250 मीटर। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
तो ट्रेन बी कितना चल गई 50 सेकंड में?
बारह सौ पचास।
2250 टोटल।
सौ पचास
और ट्रेन ए कितना चल गई?
एक हज़ार।
1000। तो भैया दोनों के बीच का गैप कितना हुआ? दोनों का डिफरेंस ही तो गैप हुआ ना, 1250 मीटर का गैप होगा।
बारह सौ पचास मीटर।
मतलब जो ओरिजिनल जो दोनों के बीच की डिस्टेंस थी वो कितनी थी?
पचास।
1250 थी। क्लियर हुआ ना?
Yes.
क्योंकि एक्सेलरेट होकर के ये इतना चली और ट्रेन नंबर ए इतना चली, तो दोनों के बीच का ओरिजिनल गैप कितना था? 1250 मीटर। क्लियर हो गया ना?
Yes sir.
चलिए, तो ये यहाँ पे न्यूमेरिकल क्वेश्चन काफ़ी सारे हो चुके हैं। अब 2 मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ पे आते हैं। चलिए, what are positive and negative acceleration in straight line motion? बताइए क्या होता है positive and negative acceleration?
Sir straight line motion में Negative acceleration sir positive तो ऊपर जाएगा, नेगेटिव नीचे आएगा।
बिल्कुल गलत, पॉजिटिव ऊपर जाएगा नेगेटिव नीचे जाएगा, ऐसा नहीं होता है। अगर स्पीड या वेलोसिटी इंक्रीज होती है then rate of change of velocity is positive, तो उसको हम बोलते हैं पॉजिटिव एक्सेलरेशन।
Yes sir.
और जब स्पीड डिक्रीज होती है तो उसको हम बोलते हैं negative acceleration.
Acceleration.
Okay, you know acceleration is equals to होता है delta V upon delta T.
Yes.
Yes, अगर डेल्टा वी पॉजिटिव है, डेल्टा वी क्या है? पॉजिटिव, तो एक्सेलरेशन भी क्या आएगा?
Positive. Positive.
पॉजिटिव आएगा। और अगर डेल्टा वी निगेटिव है तो एक्सेलरेशन भी जो होगा वो निगेटिव ही आएगा। So acceleration is equal to rate of change of velocity, acceleration आएगा वेलोसिटी का चेंज। तो वेलोसिटी पॉजिटिव है तो एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव होगा, और वेलोसिटी निगेटिव है तो एक्सेलरेशन भी निगेटिव होगा।
Negative.
बोलिए क्लियर है?
Yes sir.
ये कहलाता है। चलिए <clears throat> next, can a body have zero velocity and still be accelerating? क्या बॉडी के पास वेलोसिटी जीरो है मगर तब भी ये एक्सेलरेट हो सकती है क्या? ऐसी सिचुएशन बताइए कि बॉडी की वेलोसिटी जीरो हो और ये एक्सेलरेट हो जाए। Is it possible? Yes, 100%।
Yes sir है।
अगर आप किसी बॉडी को हाईएस्ट पॉइंट पर फेंक दें, at the top of the point body फिर वापस आने लगती है। बोलो यस नो?
Yes sir.
तो मतलब एट दिस टॉप पॉइंट पर बॉडी की वेलोसिटी कितनी हो जाती है, मगर फिर पर इस पे, फिर भी इस पे एक्सेलरेशन काम करता है।
Zero.
That is called acceleration due to gravity, acceleration due to gravity.
Gravity.
Clear हुआ?
Yes.
चलिए next question, the displacement of a body is proportional to T cube where T is the time elapsed. What is the nature of the acceleration? पढ़ाया मैंने कि अगर बॉडी ऐसे मूव कर रही है कि इसकी डिस्प्लेसमेंट टी क्यूब के प्रोपोर्शनल है, तो बताइए कि उसका एक्सेलरेशन का नेचर क्या होगा, एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ कैसा बनेगा, बताइए। तो बताया था मैंने कि अगर बॉडी टी क्यूब के प्रोपोर्शनल है तो बताना है आपको कि इसका एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ कैसे बनेगा। चलिए करते हैं, देखते हैं। आप जानते हैं S is proportional to T cube, बोलिए ऐसा नो?
Yes sir.
तो एस टी क्यूब है ये, S equal to K T cube, K T cube, differentiate कर दीजिए तो वेलोसिटी आ जाएगा D S by D T is called velocity, velocity, और के टी क्यूब का डिफरेंशिएशन के एंड ये हो जाएगा थ्री टी स्क्वायर, तो ये हो गया थ्री के टी स्क्वायर।
Cube. Yes sir.
नाउ अब फिर से डिफरेंशिएट कर देंगे, ये v, v equal to the three K T square, फिर से डिफरेंशिएट कर दीजिए, d v by d t equal to three के बाहर जाएगा और टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू टी, आंसर कितना आ गया six K T. So this is acceleration, this is called acceleration.
Excel.
So acceleration is proportional to time, acceleration is proportional to time.
Time.
आ गया समझ में ना?
Yes sir.
तो एक्सेलरेशन जो होता है टाइम के प्रोपोर्शनल है।
क्लियर हो गया ना? तो एक्सेलरेशन और टाइम का ग्राफ कैसा बनेगा?
Yes
एक्सेलरेशन ये है, टाइम ये है, टाइम की पावर वन है बेटा, जब भी पावर वन होती है तो ग्राफ जाता है लीनियर। कैसा जाता है?
linear.
लीनियर। तो स्ट्रेट लाइन ग्राफ जाएगा, ये देखिए टाइम की पावर वन है तो कैसा ग्राफ जाएगा?
Yes sir.
Straight Line.
Straight.
Yes, क्योंकि क्वेश्चन ने पूछा था कि एक्सेलरेशन टाइम का ग्राफ कैसा जाएगा, आंसर स्ट्रेट लाइन ग्राफ जाएगा।
Yes.
<clears throat> चलिए, suggest a suitable physical situation for the following graph. इस ग्राफ को देख करके भैया बड़ी अच्छी फिजिकल सिचुएशन बताओ कि ऐसा कब हो सकता है, ऐसा कब हो सकता है। <coughs> हम्म, देखिए, जब आप बॉल को पटकते हैं, जब आप बॉल को पटकते हैं, है ना, जब आप बॉल को पटकते हैं तो बॉल की स्पीड जमीन में आते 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 बढ़ती जाती है, ठीक, जमीन में आते आते बढ़ती जाती है, फिर बॉल रिवर्स हो जाती है और उसकी स्पीड धीरे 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 कम होती जाती है, होती है ना, बॉल की स्पीड धीरे धीरे कम होती जाती है।
फटकते हैं। Yes sir. Yes sir. Yes sir. कम होती जाती है। Yes sir. कम होती
तो ऐसा समझिए कि ये आपके पास में बॉल है और ये आपने बॉल को पटका, ये आपने बॉल को ज़मीन पे पटका, तो ये इस पॉइंट पर बॉल की वेलोसिटी आपने ड्रॉप किया था, बॉल को आपने क्या किया था, ड्रॉप किया था, तो इस पॉइंट पर वेलोसिटी जीरो थी, धीरे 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 वेलोसिटी इंक्रीज हुई, वेलोसिटी क्या हुई, इंक्रीज हुई, धीरे धीरे आने पर जो है वेलोसिटी जो होती है इंक्रीज होती जाती है टाइम के साथ, ठीक है ना।
पटका drop increase. Yes sir.
और फिर एकदम से यहाँ पर आ करके वेलोसिटी निगेटिव हो जाती है, क्या हो जाती है, वेलोसिटी नेगेटिव हो जाती है।
Negative.
चलिए, हाँ, एक तो सिचुएशन ये हो गई। अब दूसरी सिचुएशन देखो, अगर आप बॉल को नीचे से ऊपर फेंको, नीचे से ऊपर फेंको, तो आप बॉल को नीचे से ऊपर फेंकोगे तो जिस समय आप फेंक रहे होगे उस समय कुछ ना कुछ तो वेलोसिटी रही होगी यू।
ऊपर फेंको। Yes sir.
फिर जैसे जैसे बॉल ऊपर जाएगी इसकी वेलोसिटी कम होती जाएगी, होती जाएगी।
Yes sir.
तो देखिए यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी कुछ ना कुछ तो है, है ना।
या
फिर जैसे जैसे बॉल ऊपर जा रही है वेलोसिटी देखो क्या हो रही, कम हो रही, हो रही कि नहीं हो रही है।
Yes sir.
एट टॉप पॉइंट पर पहुँच करके वेलोसिटी कितनी हो गई, जीरो। ये देखो वेलोसिटी हो गई जीरो। उसके बाद बॉल ने अपना रास्ता बदला और नीचे की डायरेक्शन में वेलोसिटी बढ़ाना क्या कर दी, शुरू कर दी। ये देखिए बॉल ने अपना रास्ता पकड़ा और नीचे की डायरेक्शन में वेलोसिटी बढ़ाना शुरू, बोलो हाँ।
शुरू कर। Yes sir.
फिर बॉल फटाक से जमीन पर टकराई, बोलो हाँ, फटाक से जमीन पर टकरा करके
हाँ।
बॉल जो है ऊपर की तरफ जाना फिर से शुरू, ठीक है ना।
शुरू।
तो मतलब बॉल की जो वेलोसिटी होगी फिर से कम होना शुरू हो जाएगी, हो जाएगी।
Yes sir.
तो देखिए एकदम से जमीन पे टकराई और उसके बाद बॉल की वेलोसिटी फिर से कम होना शुरू। ये थोड़ा सा ग्राफ हल्का सा शिफ्ट होकर के बनेगा, मतलब ऐसा समझो ये ग्राफ जो है ना, जैसे ये पॉइंट है ना, ये यहाँ पर आ जाएगा बेटा, ये ग्राफ ऐसा बनेगा इसके आगे ऐसे, है ना।
Yes sir.
तो थोड़ा सा यहाँ पे इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। चलो अब देखो टकराने के बाद की सीन देखो, ये यहाँ तक आ चुके थे हम।
Yes sir.
इसके बाद देखो फिर से बॉल जैसे टकराई, वेलोसिटी गेन करी और वेलोसिटी फिर ऊपर जाने पर क्या होगी, कम होगी, क्या होगी, कम।
Yes come
तो ये देखो वेलोसिटी गेन करी और वेलोसिटी ऊपर जाने पर कम, कम, फिर रास्ता बदली, फिर डाउनवर्ड आई, ये आ गई डाउनवर्ड, फिर यहाँ आ गई, फिर टक टक ऊपर चली गई।
come. Yes sir.
बोलो अब ये किसको दिखा रहा है, वेलोसिटी को दिखा रहा है, रास्ता नहीं दिखा रहा है, वेलोसिटी फिर टक ऊपर चली गई, ये सुनो, और ऊपर जाते जाते क्या कि स्पीड कम होगी, ये होगी कम, फिर रास्ता बदलेगी ऊपर जाके नीचे, समझ गए।
Yes sir. Yes sir. Yes. Yes sir.
तो ये किसका ग्राफ है, ये एक बॉल को अपवर्ड फेंकने का ग्राफ है। किसका ग्राफ है, अपवर्ड फेंकने का, समझ गए ना।
एक बॉल को अपवर्ड फेंकने का
जब नीचे से ऊपर जाएगी, नीचे से ऊपर जाएगी, है ना, तो स्पीड धीरे धीरे क्या हो रही, कम हो रही, स्पीड धीरे क्या हो रही, कम हो रही।
ऊपर जाएगा
तो ये किसकी सिचुएशन को शो करेगा, ये सिचुएशन को शो करेगा a ball is thrown upward, upward up with some initial velocity and rebounding from the floor and rebound speed after each hit. और इसके बाद ये rebound speed, sorry, and reduce speed after each hit. जितने बार टकरा रही है देखो इसकी स्पीड कम हो रही है, जितने बार टकरा रही है इसकी स्पीड क्या हो रही है, कम हो रही है।
कम हो रही है।
देखो इसकी स्पीड पहले ये थी, फिर ये हो गई, फिर ये हो गई, फिर ये हो गई, फिर ये हो गई, स्पीड लगातार कम हो रही है। ठीक है बच्चों, आ गया समझ में।
Yes sir.
सो, ये जो है आपका बॉल वाला केस हो गया। नेक्स्ट, अगला question, an object is in uniform motion along a straight line, what will be the position time graph for the motion if the object, if x0 is positive, displacement is positive and v is negative and v bar
ये वेक्टर का भी तो साइन होता है।
velocity v is negative and average velocity is constant, ठीक है। Second, both x0 and v are negative and v is constant, <clears throat> where x0 is the position at time t0। भाई आपको बताना है कि क्या होगी, इसका ग्राफ बताना है। देखो फर्स्ट केस में क्या है, x0 positive, मतलब इनिशियल डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव है और उसके बाद v निगेटिव है, तो ग्राफ बन जाएगा। ये लीजिए इनिशियल डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव है और v क्या है, नेगेटिव।
नेगेटिव।
V क्यों निगेटिव है, क्योंकि ये देखो डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ का एंगल क्या बन रहा है, ऑब्ट्यूज एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल में v निगेटिव होता है।
ऑब्ट्यूज।
नेक्स्ट केस में क्या है कि x भी निगेटिव है और v भी निगेटिव है, तो ये देखो इनिशियल डिस्प्लेसमेंट निगेटिव है और वेलोसिटी भी नेगेटिव है। क्लियर हो गया।
Yes sir.
चलिए तो बच्चों टू मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ पर हमारे फिनिश हो गए हैं।